हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। एक कहावत सुनी होगी आप लोगों ने, माया मिली ना राम, है ना? ये कहावत जैसे मैं बोलता हूँ मूर्खों पुरखों ने बोली है, ये वाले मूर्खों ने नहीं बोली है, ये पुरखों ने बोली है, पर बहुत सही है और ये आप में से ज्यादातर लोगों के ऊपर लागू होती है। माया मिली ना राम। और जैसे इसी इसी कहावत से मिलता जुलता स्टेटमेंट मैं कई बार अपने वीडियोस में देता हूं या लाइव में बोलता हूं कि यार आप लोग तो ढोलक की तरह से ढोलक की तरह से दोनों तरफ से बजते रहते हो। माया मिली ना राम, राम मतलब साइको फिलोसफी, आइडियोलॉजी, वैचारिकता। माया मतलब मेटलिस्टिक ग्रोथ। तो जब मैं बोलता हूं आप लोगों को ना माया मिली ना राम, आप जिस तरह की जिंदगी जी रहे हो, जो आपने सोच रखी हुई है, क्योंकि जैसी हम सोच रखते हैं हम जिंदगी वैसी जीते हैं। आपकी जो सोच है, ना तो आप लोगों ने कोई 200-400 करोड़ रुपए कमा लिए हो, ना तो आप लोगों को माया मिली, जो थोड़ी बहुत मिली आप उसी में इतरा रहे हो और उसके आगे और के लिए तड़प रहे हो। ना आपको राम मिले, राम मतलब फिलोसफी, जीवन जीने का अंदाज, वो कोई भी अंदाज हो। तो आप लोगों की तो हालत ये होगी कि ना माया मिली ना राम, ढोलक की तरह दोनों तरफ से बज रहे हो। ना पैसा है, ना अकलमंदी है, ना समझदारी है। कमाल की बात यह है कि राम मिल जाएंगे तो माया अपने आप मिल जाएगी। मतलब वैचारिकता अगर आपके अंदर आ गई, समझदारी आपके अंदर आ गई, अकलमंदी काबिलियत आपके अंदर आ गई, तो पैसा तो झक मार के आएगा आपके पास। आप कह रहे हो पहले पैसा आ जाए फिर मैं समझदार बन जाऊंगा, जबकि नियम यह है कि समझदार बन जाओगे तो पैसा आ जाएगा। समझदार हम बनना नहीं चाहते क्योंकि हम तो पैसे के पीछे भाग रहे हैं। तो सारी जिंदगी आप ढोलक की तरफ से दोनों तरफ से बजते रहते हो, पैसा आता है चले जाता है, पैसा आता है चले जाता है। अगर हम माइथोलॉजी या जो धार्मिक बात करें तो जैसे कहते हैं ना कि लक्ष्मी चाहिए जी, हमें लक्ष्मी चाहिए। लक्ष्मी चाहने से मिल तो जाएगी, पर लक्ष्मी मतलब मेटलिस्टिक, लक्ष्मी मतलब पैसा। लक्ष्मी मिल तो जाएगी आपके चाहने से, वो टिकेगी कैसे बॉस? लक्ष्मी आएगी, अब जो चीज आती है वो जाती भी है, तो लक्ष्मी आएगी वो चली जाएगी, लक्ष्मी वास कैसे करेगी? वास मतलब वो रह गई है आपके पास, क्योंकि लक्ष्मी कहां रहेगी? जहां विष्णु होंगे, विष्णु के पैरों में। देखा आपने एक विष्णु पोज, एक सांप का, एक डनलप का गद्दा, उसको आप सांप की तरह ट्रीट कर लो, सांप डनलप का गद्दा मतलब कंफर्टेबल जोन। सांप, मुझे नहीं मालूम मैं उस तस्वीर से क्या समझता हूं, मैं उस तस्वीर में ये समझता हूं कि तस्वीर मुझे क्या सिखा रही है। एक सांप है, सांप बड़ा गुदगुदा होता है, सांप के ऊपर मतलब एक डनलप का बढ़िया वाला महंगा वाला गद्दा लगा लो आप, उसके ऊपर एक आदमी जो फुल ऐश्वर्य के साथ, लग्जरी के साथ, वसुंधरा के साथ आराम से लेटा हुआ है कंफर्टेबल जोन में। और जिस चीज के लिए दुनिया मर रही है वो ऐश्वर्य, वो पैसा, वो लक्ष्मी, वो उसके पैर दबा रही है। मतलब क्या है कि एक आदमी ने अपने आप को काबिल बनाया, समझदार बनाया, वहाँ पर मुझे कोई भगवान नहीं दिख रहे हैं, विष्णु भगवान लेटे हुए मुझे वहाँ पर मुझे एक समझदार, एक अकलमंद, बुद्धिजीवी, काबिल व्यक्ति दिख रहा है। क्योंकि कैसे मालूम पड़ेगा कि वो समझदार, बुद्धिजीवी, अकलमंद है? क्योंकि वो बहुत बढ़िया कंफर्टेबल जोन पे बड़े मज़े से आनंदमय तरीके से लेटा हुआ है। और जो लोग थोड़े थोड़े पैसे कमाने के लिए मर रहे हैं, बेईमानियाँ कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, वहाँ पर उसका बहुत बड़ा समंदर, उस पैसे का सिंबल उसके पैरों में पड़ा हुआ है। तो मतलब ये ये वो तस्वीर आपको ये कह रही है कि ना तो डनलप के गद्दे के लिए भागो, ना आप उस लक्ष्मी के लिए भागो, आप अपने आप को काबिल करो, ये चीज़ें आपको मिलेंगी ही मिलेंगी। मैं जब लॉकडाउन खत्म हुआ, लॉकडाउन चल रहा था जिस दौरान, तो मैं लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी एक डेढ़ साल तक तो सब कुछ वैसे ही बंद रहा था। मैं दिन भर घर में बैठ करके यूपीएससी मटेरियल देखता था, पढ़ता था, ऑनलाइन क्लासेस वगैरह, पाँच पाँच घंटे की बोरिंग क्लासें। सिगमंड फ्रॉइड को उस दौरान पढ़ा, ओशो के को पढ़ा, फ्रेडरिक नीत्शे को पढ़ा, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु को पढ़ा, थोड़ा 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 थोड़ा। ये बात समझ लेना कि मैंने कभी भी ये धोखे मत रहना कि मैं इनके बारे में बहुत कुछ जानता हूँ। मैं केवल, क्योंकि इन लोगों ने इतना सब कुछ बोला है कि एक जीवन कम पड़ जाए एक को भी समझने के लिए, मैंने ठेका थोड़ी ले रखा है। मैंने केवल इन सब लोगों से थोड़ा थोड़ा वो चीजें पढ़ी जो मेरे जीवन के लिए जरूरी थी। बाकी इन्होंने पता नहीं क्या क्या बोल रखा है, मुझे उससे क्या लेने देना, मेरे को मेरा जब उससे कोई संबंध ही नहीं, मैं क्यों पढ़ूं उसको। मेरे जीवन से जो संबंधित चीजें थी मैंने उतनी उतनी पढ़ी। बुद्ध से बहुत कुछ सीखा। तो ये जो चीजें सीखी, अब दुनिया को लग रहा है यार ये तो कुछ ही कर ही नहीं रहा, ये तो घर में पड़ा हुआ है। मैं अपने आप को वो विष्णु बनाने की कोशिश कर रहा था कि मुझे मालूम तो होगी इंसान सोचता कैसे, इंसान करता कैसे, सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाता है। जब वो सिचुएशन में, जब मेरे अंदर वो थोड़े बहुत गुण आए, तो फिर वो डनलप का गद्दा और वो लक्ष्मी तो आनी आनी थी। मैं अपनी वाइफ, मेरी वाइफ भी कई बार घबरा जाती थी कि यार कुछ तो करें, हम क्या करें, मतलब कैसे चलेगा। कभी हम दोस्त से उधार लेके किराया भर रहे हैं, कभी मतलब कसिनो से, कसिनोज की वजह से मैंने अपना घर चलाया डेढ़ साल। कसिनो से थोड़ा सा अमाउंट जीतता था, आते टाइम राशन लेकर के आता था। चालीस किलो की बोरी आती थी किशोर चावल की गोवा में, वो बोरी लेके आता, तीन तीन बोरी रखी होती थी। आज हमारे घर में बोरियाँ नहीं रखी क्योंकि आज हमें जरूरत ही नहीं है, हमें मालूम हमें जब जो चीज चाहिए मिल जाएगी। आज हमारे घर में एक एक चीज एडवांस में आती है, सबके पैसे पहले दिए हुए हैं एडवांस में। इसलिए बोलता हूँ कि काबिल बनना बहुत जरूरी है। अगर आप समझदार नहीं बने, और यहाँ काबिलियत किसी स्किल की बात नहीं कर रहा हूँ, दिमागी तौर की काबिलियत की भी बात कर रहा हूँ। मैं हमेशा कहता हूँ ना कि जीवन में कुछ और बनो ना बनो, अक्लमंद जरूर बनना, क्योंकि अक्लमंद बन गए तो आपको मालूम पड़ जाएगा कौन सी काबिलियत आपके लिए जरूरी है, कौन सी स्किल आपके लिए जरूरी है, कब जरूरी है, टाइमिंग को जज करना आ जाएगा। मैंने किताब पढ़ी थी बहुत साल पहले, उसमें यह था कि Idea is not number one. जैसे हम लोग कहते हैं यार कोई आइडिया मिल जाए बिजनेस करने के लिए या कुछ भी करने के लिए, तो हमें लगता है कि idea number one, perfect idea number one पे आता है। नहीं, उस किताब में लिखा था idea is not number one, idea दूसरे नंबर पे आता है। पहले नंबर पे आता है टाइमिंग। तो टाइमिंग कब जज कर पाओगे? जब समझदार बनोगे। टाइमिंग और आइडिया का समझ, आज समझ लो कि एक जमाने पर जब आपको टैक्सी नहीं मिलती थी, टैक्सी बहुत महँगी होती थी और मिलना भी बहुत मुश्किल था, तब लोग अपनी कार खरीदते थे। आज आप एक ऐप से आपके गेट के बाहर कार खड़ी होगी विद ड्राइवर, मेंटेनेंस उसकी, इंश्योरेंस उसका, ड्राइवरी वो करेगा, गाड़ी का सब कुछ नुकसान नुकसान वो झेलेगा, आपके दरवाजे पे गाड़ी आएगी, हेलो सर बोलेगा, आप उस पर बैठोगे, जहाँ जाना जाओगे। आज अगर आप अपनी गाड़ी नहीं भी खरीदोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आज आपको रात को दो बजे भी आपको गाड़ी चाहिए तो आपको मिल जाएगी। आज अगर कोई ऑडियो कैसेट बनाने की काम करे तो ऑडियो कैसेट तो बहुत प्रॉफिटेबल बिजनेस था, दुनिया बन गई उसमें। तो आज क्यों नहीं? क्योंकि आज टाइमिंग नहीं है, अब टाइम चेंज हो चुका है। तो जिस समय लोगों को टैक्सी ढूंढना बहुत मुश्किल होता था, आसानी से टैक्सी नहीं मिलती थी और लोग टैक्सी में पैसा नहीं खर्च करना चाहते थे, उस समय अगर कोई टैक्सी बिजनेस चालू करता तो शायद वो नुकसान में रहता। आज टैक्सी बिजनेस चालू करना बहुत आसान है कि आप ऊबर में अपनी गाड़ी लगा दोगे तो, क्योंकि टाइमिंग आज सपोर्ट कर रही है। टाइमिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आइडिया इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आइडिया आपके पास परफेक्ट आइडिया है और आपने गलत टाइमिंग पर उस आइडिया को लॉन्च किया तो आपका आइडिया वर्क नहीं करेगा। टाइमिंग बहुत सही है, अगर टाइमिंग सही है और आइडिया थोड़ा बहुत गलत भी है तो भी आप सर्वाइव कर जाओगे। तो कहने का मतलब है कि टाइमिंग को जज करने की काबिलियत कहां से की? समझदार बनने से। किस टाइमिंग समझदार बन गए आप इंटेलेक्ट बन जाओगे। आप आज की कैलकुलेशन नहीं करोगे, आप ये देखोगे आज आप न, समझदार बनने की एक और फायदा क्या है, आप नजदी, नजदीकी फायदा नहीं देखोगे। आप जब भी नजदीकी फायदा देखोगे आपको दूर का नुकसान दिख जाएगा, क्योंकि आप समझदार हो। तो आप नजदीक में नुकसान कर लोगे पर दूर का फायदा देखोगे। अगर उस डेढ़ दो साल के दौरान मैंने लोगों की सलाह मानी होती तो मुझे कोई कह रहा था रेस्टोरेंट खोल ले, कोई ढाबा खोल ले गोवा में, कोई कह रहा था कि कुछ खाना वाना घर में बना के बेच ले, कोई कह रहा था शेक बेच ले कहीं पे सड़क पे खड़े होके, कोई कार्ट लगा ले और अपना बढ़िया से पैसा कमाओ। मैंने कहा नहीं, मैं अपने आप को सस्ते में नहीं बेचूंगा, मैंने मुझे गरीबों का दिलेर मेहंदी नहीं बनना है। मैंने नहीं किया। लोगों ने कहा घर बेच दे, लोगों ने कहा गाड़ी बेच दे, पेट्रोल डलवाने के पैसे नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं। तो मैंने कहा नहीं, मुझे मेरी सबसे बड़ी उस समय की जो मेरी काबिलियत थी कि मैंने उस समय किसी की गलत सलाहें नहीं मानी। मैं हमेशा कहता हूं कुछ ना करने से, कुछ गलत करने से अच्छा कुछ ना करना होता है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, आप कंफ्यूज हो, इसका मतलब है कि आप अभी पूरी तरह समझदार नहीं हो और आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो वेट कर लो। कुछ गलत करने से अच्छा ना करना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि गलत कर दोगे तो गड्ढा खुद जाएगा, फिर जब सही समय आएगा, समझदार बनोगे तो पहले गड्ढा भरना पड़ेगा। आप टाइमिंग सही नहीं है, चुपचाप बैठे रहो, बेशर्म बन जाओ, लोगों की बातें सुनो, ताने सुनो, कुछ भी करके अपने आप को वक्त को निकालो। सही टाइम आने पर right time right decision is equal to success.
ये सब चीज कब आएगी? एक ही चीज से आएगी, विष्णु बनने पर लक्ष्मी मिलेगी, पैरों में पड़ी रहेगी। वो माइथोलॉजी है, वो श्राप मिला था लक्ष्मी को और ये वो, वो सब, वो कहना क्या चाह रही है वो तस्वीर। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि धर्म ने हमें सिखाने के लिए बहुत सारी चीजें दी हैं। धर्म को समझदार लोगों ने लोगों को सही जीवन शैली सिखाने के लिए। अब आपको उसमें विष्णु काबिल नहीं दिख रहा है, आपको विष्णु भगवान दिख रहा है। उसमें लक्ष्मी आपको पैसा नहीं दिख रही है, लक्ष्मी मतलब शोहरत नहीं दिख रही है, धन दौलत नहीं दिख रही है, उसमें आपको लक्ष्मी देवी दिख रही है, लक्ष्मी माता दिख रही है। आप क्या कर रहे हो, आप विष्णु से नहीं सीख ले रहे हो, लक्ष्मी को नहीं समझ रहे हो, आप उनकी पूजा करने लग रहे हो। तो आप लोगों ने तो दिवाली पर बहुत सारी पूजाएँ करी हैं, फिर क्या क्यों नहीं लक्ष्मी आपके घर में वास कर रही है? या लक्ष्मी होने के बावजूद भी आप डर क्यों रहे हो? क्योंकि आप विष्णु नहीं हो, आप काबिल नहीं हो, इसलिए आप अनसिक्योर फील करते हो। तो माया मिली ना राम, किन चीजों में पड़े हुए हो? ना आप लोगों ने पैसा कमा पाए, या जिन्होंने कमा भी लिया पैसा वो फिर भी डर रहे हैं। तो ना तो पैसा आपका, ना आपके पास कोई वैचारिक समझ, तो आपको तो माया मिली ना राम। समझदार बन जाते तो आपको मालूम पड़ जाता है अरे यार पैसा तो टुच्ची चीज है, आ ही जाएगा जग मार के, आना ही आना है। जब आप समझदार बन जाते हो ना, आप पैसे को फुटबॉल की तरह से लात मारते हो, वो फिर वो आपके पास ही आएगी। और उधर से जो दूसरे प्लेयर फुटबॉल को लात मार के आपकी तरफ करेंगे ना, वो समाज है, क्योंकि आप जितना उनको लात मारोगे वो समाज उतना आपको वो चीज और देगा। माया मिली ना राम। <laughs> चलो आपको कुछ समझ आई हो तो ठीक है, बकवास वीडियो लगा हो तो निकल जाना, दफा हो जाना, नेगेटिव कमेंट करने की जरूरत नहीं है, बाकी आपकी मर्जी। Okay, good bye, thank you.